एक समय ऐसा आएगा जब पूरी दुनिया यीशु के चरणों में अपना सर झुकाएगी और हर व्यक्ति अपना घुटना यीशु के आगे टेकेगा और हर जीभ यीशु को अपना प्रभु अंगीकार करेगी, अपना प्रभु स्वीकार करेगी। अब शायद कोई ये कहे कि मैं तो यीशु को अपना प्रभु नहीं मानता या नहीं मानती, तो मैं यीशु मसीह के आगे घुटना क्यों टेकूँगा और यीशु को अपना प्रभु क्यों क्यों कहूँगा? परंतु पवित्र बाइबल तो यही कहती है फिलिप्पियों दो अध्याय दस और ग्यारह आयत में कि जो स्वर्ग में हैं और जो पृथ्वी पर और जो पृथ्वी के नीचे हैं, वे सब यीशु के नाम पर घुटना टेकें और परमेश्वर पिता की महिमा के लिए हर एक जीभ अंगीकार कर ले कि यीशु मसीह ही प्रभु है। अब कोई ये कहे कि मैं बाइबल की बातों को भी नहीं मानता हूँ या नहीं मानती हूँ, तो पहले बाइबल की बातों को मैं भी नहीं मानता था, परंतु अब मैं सिर्फ बाइबल ही की बातों को मानता हूँ। सिर्फ मैं ही नहीं, परंतु आज अनगिनत लोग बाइबल की बातों को मान रहे हैं, बाइबल पढ़ रहे हैं, बाइबल के वचनों पर विश्वास कर रहे हैं। इस संसार में तो कितने लोग ऐसे भी थे जो बाइबल के वचनों का विरोध करते थे, परंतु आज वही लोग बाइबल के वचनों का प्रचार कर रहे हैं और इसी बाइबल से आज मैं भी आपको प्रचार कर रहा हूँ। जब महान परमेश्वर इस सृष्टि की रचना कर रहा था तो उस समय परमेश्वर अकेले ही नहीं था, परंतु पवित्र आत्मा और प्रभु यीशु मसीह भी परमेश्वर के साथ था। जब पृथ्वी सुनसान थी और चारों तरफ जल ही जल और पृथ्वी के चारों ओर घोर अंधकार था, तथा परमेश्वर का आत्मा अर्थात पवित्र आत्मा जल के ऊपर मंडरा रहा था। यहाँ पर यह नहीं लिखा है कि परमेश्वर मंडराता था, परंतु यहाँ पर यह लिखा है कि परमेश्वर का आत्मा जल के ऊपर मंडराता था। जैसे कि उत्पत्ति एक अध्याय और उसका दो और तीन आयत में पढ़ते हैं और वहाँ पर लिखा है, और पृथ्वी बेडौल और सुनसान पड़ी थी और गहरे जल के ऊपर अंधियारा था तथा परमेश्वर का आत्मा जल के ऊपर मंडराता था। और जैसे ही परमेश्वर ने कहा उजियाला हो, तो उजियाला हो गया।
तो परमेश्वर के होंठ से जो शब्द निकलते थे, अर्थात वचन निकलते थे, वचन ही यीशु मसीह था। जैसे कि यूहन्ना एक अध्याय एक और दो वचन में पढ़ते हैं तो वहाँ पर लिखा है, आदि में वचन था और वचन परमेश्वर के साथ था और वचन परमेश्वर था। यही आदि में परमेश्वर के साथ था, अर्थात यीशु मसीह शुरू से ही परमेश्वर के साथ था। तो परमेश्वर जैसे जैसे बोल रहा था, ठीक वैसे वैसे यीशु मसीह के द्वारा पूरी सृष्टि का रचना हो रहा था। इसलिए जब परमेश्वर ने सूर्य और चंद्रमा को भी नहीं बनाए थे, तब भी यीशु मसीह के द्वारा सुबह शाम, दिन और रात होते थे। जैसे कि यूहन्ना एक अध्याय तीन वचन में लिखा है, सब कुछ उसी के द्वारा उत्पन्न हुआ और जो कुछ उत्पन्न हुआ है उसमें से कोई भी वस्तु उसके बिना उत्पन्न न हुई। अर्थात सारी चीज़ें जिसे हम अपनी आँखों से देखते हैं और भी कई सारी चीज़ें इस सृष्टि में मौजूद है जिसे हमने अपनी आँखों से नहीं देखा है, वो सभी यीशु मसीह के द्वारा ही बनाए गए हैं। चाहे वो आकाश हो, सूर्य, चंद्रमा, तारे और भी कितने सारे ग्रह और उपग्रह भी हैं। यहाँ तक कि हर एक मनुष्य भी यीशु मसीह के द्वारा रचा और बनाया गया है। कुलुस्सियों एक अध्याय सोलह आयत में लिखा है, क्योंकि उसी में अर्थात यीशु मसीह में सारी वस्तुओं की सृष्टि हुई, स्वर्ग की हो अथवा पृथ्वी की, देखी या अनदेखी, क्या सिंहासन, क्या प्रभुताएं, क्या प्रधानताएं, क्या अधिकार, सारी वस्तुएं उसी के द्वारा अर्थात यीशु मसीह के द्वारा और उसी के लिए अर्थात यीशु मसीह के लिए ही सृजी गई है। यहाँ तक कि हर एक मनुष्य भी। जब परमेश्वर ने मनुष्य को अर्थात आदम को बनाया तो परमेश्वर ने ये नहीं कहा कि मैं मनुष्य को बनाऊंगा, परंतु परमेश्वर ने ये कहा कि हम मनुष्य को अपने स्वरूप के अनुसार अपनी समानता में बनाएं। हम का अर्थ है एक से अधिक, जैसे कि उत्पत्ति एक अध्याय छब्बीस आयत में लिखा है, फिर परमेश्वर ने कहा, हम मनुष्य को अपने स्वरूप के अनुसार अपनी समानता में बनाएं। <clears throat> जब महान परमेश्वर मनुष्य की रचना कर रहा था तो वहाँ पर परमेश्वर, पवित्र आत्मा और प्रभु यीशु मसीह तीनों मौजूद थे।
राजा दाऊद अपने भजन में कहता है, एक सौ उनतालीस अध्याय तेरह से सोलह तक में हम पढ़ते हैं, मेरे मन का स्वामी तो तू है, तूने मुझे माता के गर्भ में रचा, मैं तेरा धन्यवाद करूँगा, इसलिए कि मैं भयानक और अद्भुत रीति से रचा गया हूँ। तेरे काम तो आश्चर्य के हैं और मैं इसे भली भांति जानता हूँ। जब मैं गुप्त में बनाया जाता और पृथ्वी के नीचे स्थानों में रचा जाता था, तब मेरी हड्डियाँ तुझसे छिपी न थी। तेरी आँखों ने मेरे बेडौल तत्व को देखा है और मेरे सब अंग जो दिन दिन बनते जाते थे, वे रचे जाने से पहले तेरी पुस्तक में लिखे हुए थे। एक माँ के गर्भ में जब बच्चे का निर्माण होता है तो माँ को सिर्फ इसका एहसास होता है कि मेरे गर्भ में बच्चा पल रहा है, अब गर्भ में बच्चा बड़ा हो रहा है और अब बच्चा खेल रहा है, परंतु माँ स्वयं उस गर्भ में पल रहे बच्चे को देख नहीं पाती जिस बच्चे की रचना परमेश्वर कर रहा होता है कि कैसे थोड़ा सा लहू धीरे धीरे बड़ा होने लगता है, फिर लहू में मांस बनने लगते हैं, फिर मांस में मांसपेशियां बननी शुरू होती है, फिर धीरे धीरे उसमें पसलियां बननी शुरू हो जाती है, फिर मांस में नसें बननी शुरू हो जाती है और फिर लगभग पाँचवें महीने में ही हड्डियां बननी शुरू हो जाती है और फिर छठवें महीने में बच्चा माँ के गर्भ में खेलना शुरू कर देता है और लगभग नौ महीने बाद एक संपूर्ण बच्चा माँ के गर्भ से इस संसार में आता है। महान परमेश्वर कितना अद्भुत है कि माँ के गर्भ में थोड़े से लहू के भाग को एक संपूर्ण मनुष्य बनाता है। इसलिए राजा दाऊद कहता है कि मैं भयानक और अद्भुत रीति से रचा गया हूँ, तेरी आँखों ने मेरे बेडौल तत्व को देखा है। बाइबल के अनुसार हर मनुष्य को परमेश्वर ने यीशु मसीह में बनाया है। परमेश्वर कभी भी कोई बुरी चीज़ नहीं बनाता। परमेश्वर हमेशा अच्छी चीज़ों को बनाता है। वैसे ही परमेश्वर ने मनुष्य को बनाया है तो अच्छाई के लिए बनाया है कि मनुष्य अच्छे कार्य करे, भला कार्य करे। इफिसियों दो अध्याय दस वचन में लिखा है, क्योंकि हम उसके बनाए हुए हैं, अर्थात परमेश्वर के बनाए हुए हैं, और मसीह यीशु में उन भले कामों के लिए सृजे गए, अर्थात परमेश्वर ने हर मनुष्य को यीशु मसीह में भले काम करने के लिए सृजा है, बनाया है।
यीशु ने कभी किसी के प्रति कोई बुराई नहीं किया, न तो उसने किसी के प्रति छल किया, न किसी को गाली दिया और न ही किसी को धमकी दिया। परंतु यीशु ने हर मनुष्यों के प्रति केवल भलाई ही किया है। उन्हीं कामों को करने के लिए परमेश्वर ने पहले से हमारे लिए तैयार किया है कि हम भी दूसरों के प्रति केवल भलाई ही करें। इसलिए महान परमेश्वर चाहता है कि हर मनुष्य का जीवन और उनका स्वभाव यीशु मसीह की तरह हो। फिलिप्पियों दो अध्याय पाँच आयत में लिखा है कि जैसा मसीह यीशु का स्वभाव था, वैसा ही तुम्हारा भी स्वभाव हो। परमेश्वर की दृष्टि में हर मनुष्य का जीवन अनमोल है। महान परमेश्वर नहीं चाहता कि कोई भी मनुष्य नष्ट हो या फिर अपने पापों में मरे। रोमियो छः अध्याय और उसका तेईस आयत में लिखा है, क्योंकि पाप की मजदूरी तो मृत्यु है, परंतु परमेश्वर का वरदान हमारे प्रभु यीशु मसीह में अनंत जीवन है। जब हर मनुष्य अपने पापों तले दबे हुए थे, तब यीशु मसीह दुनिया के तमाम लोगों के लिए अनंत जीवन का वरदान बनकर इस संसार में आया, हर मनुष्य के लिए। यीशु नहीं चाहता कि उसके हाथ के बनाए हुए मनुष्य अपने पापों में मरे या किसी का भी जीवन नाश हो। अतः यीशु हर मनुष्य के पापों को लेकर क्रूस पर चढ़ गया। पहला पतरस दो अध्याय चौबीस आयत में लिखा है, वह आप ही हमारे पापों को अपनी देह पर लिए हुए क्रूस पर चढ़ गया, जिससे हम पापों के लिए मरकर धार्मिकता के लिए जीवन बिताएँ। अतः जितने लोगों ने नम्र और दीन बनकर अर्थात घुटनों में आकर यीशु को अपना प्रभु स्वीकार किया है, तो यीशु ने उनके तमाम अपराधों को क्षमा कर दिया है और महान परमेश्वर ने उन्हें स्वर्ग में अनंत जीवन और उनके लिए स्वर्ग में एक अच्छा जगह, एक अच्छा स्थान तैयार किया है। परंतु जिन लोगों ने यीशु को अपना प्रभु स्वीकार नहीं किया, वे न्याय के दिन रोते और छाती पीटते हुए घुटनों में आकर यीशु से दया और अनंत जीवन की भीख मांगेंगे, क्योंकि यीशु जब धधकती हुई आग में स्वर्ग से प्रकट होगा तो महान परमेश्वर उन लोगों को आग की झील में हमेशा के लिए डालेगा जिन लोगों ने यीशु को महिमा नहीं दिया है। जैसा कि दूसरा थिस्सलुनीकियों एक अध्याय सात, आठ और नौ वचन में पढ़ते हैं। <clears throat> उस समय जबकि प्रभु यीशु अपने सामर्थी दूतों के साथ धधकती हुई आग में स्वर्ग से प्रकट होगा और जो परमेश्वर को नहीं पहचानते, अर्थात सच्चा परमेश्वर कौन है जो मनुष्य उसे नहीं पहचानते और हमारे प्रभु यीशु मसीह के सुसमाचार को नहीं मानते, अर्थात जो लोग यीशु के सुसमाचार पर विश्वास नहीं करते, यीशु मसीह का विरोध करते हैं, परमेश्वर उनसे न्याय के दिन पलटा लेगा। वे प्रभु के सामने से और उसकी शक्ति के तेज से दूर होकर अनंत विनाश का दंड पाएँगे। न्याय के दिन हर मनुष्य यीशु मसीह को देखेगा। जिन्होंने यीशु को अपना संपूर्ण जीवन दिया है, वे स्वर्गदूतों के साथ स्वर्ग में चले जाएँगे। परंतु जिन लोगों ने जीवित रहते हुए यीशु को महिमा नहीं दिया, वे यीशु के सामने घुटनों में आकर यीशु को हे प्रभु, हे प्रभु कहकर उनसे अनंत जीवन की भीख मांगेंगे, उनसे दया की भीख मांगेंगे। हालाँकि उस दिन, उस न्याय के दिन में केवल न्याय होगा और उस दिन किसी की प्रार्थना सुनी न जाएगी और उस दिन किसी पर दया नहीं किया जाएगा। प्रकाशित वाक्य एक अध्याय सात वचन में लिखा है, देखो वह बादलों के साथ आने वाला है और हर एक आँख उसे देखेगी और जिन्होंने उसे बेधा था वे भी उसे देखेंगे और पृथ्वी के सारे कुल उसके कारण छाती पीटेंगे। जिन लोगों ने यीशु को भाला मारा था, जिन लोगों ने यीशु को कांटों का मुकुट पहनाया था, जिन लोगों ने यीशु का विरोध किया था और जो अभी भी यीशु का विरोध कर रहे हैं, वे सब यीशु मसीह को देखेंगे। न्याय के दिन हर मनुष्य यीशु मसीह को देखेगा। आप भी यीशु मसीह को देखोगे और मैं भी यीशु मसीह को देखूंगा। और परमेश्वर ने जो अपनी शपथ खाई थी वो न्याय के दिन पूरा होगा। रोमियो चौदह अध्याय और उस लिखा है कि प्रभु कहता है, मेरे जीवन की सौगंध, हर एक घुटना मेरे सामने टिकेगा और हर एक जीभ परमेश्वर को अंगीकार करेगी। और परमेश्वर का ये शपथ अर्थात कसम न्याय के दिन पूरा होगा। इसलिए न्याय के दिन रोते और छाती पीटते हुए यीशु को अपना प्रभु स्वीकार करने से बेहतर है आज ही घुटनों में आकर यीशु को अपना प्रभु ग्रहण कर लें, यीशु को अपना प्रभु अंगीकार कर लें। शायद हमें न्याय के दिन रोना ना पड़े। इसलिए तो यीशु मसीह दुनिया में खोए हुए तमाम लोगों को बचाने के लिए इस संसार में आया। इस संसार में तो कई लोग पापियों को मारने के लिए आए, परंतु एक यीशु मसीह है जो पापियों को बचाने के लिए आया।
मत्ती रचित सुसमाचार 25 अध्याय 31 आयत में लिखा है, जब मनुष्य का पुत्र अपनी महिमा में आएगा और सब स्वर्गदूत उसके साथ आएंगे तो वह अपनी महिमा के सिंहासन पर विराजमान होगा। जब न्याय के दिन यीशु सभी स्वर्गदूतों के साथ धधकती हुई आग में आएगा और जैसे ही यीशु महिमा के सिंहासन पर बैठेगा, तब हर मनुष्य यीशु की तब हर मनुष्य यीशु मसीह की महिमा करना शुरू कर देंगे। हर मनुष्य यीशु की महिमा करेगा, चाहे वो आज के समय के मसीह विरोधी क्यों ना हो। और न्याय के दिन हर मनुष्य अपना घुटना यीशु के आगे टेकेगा और हर जीभ यीशु को अपना प्रभु स्वीकार करेगी। इसलिए यीशु की महिमा सदा और युगानुयुग होती रहे। तो महान परमेश्वर इन वचनों के द्वारा आपको और आपके पूरे परिवार को प्रभु यीशु मसीह के नाम में आशीष प्रदान करें। आमीन।